प्रकार किसाम भाईयों आपका किसान टेक चैनल पर स्वागत है किसान दोस्तों फसलों में मकडी कंट्रोल करने के लिए आज की वीडियो में हम बाताएंगे एक जब अरदस रिजल देने वाली मकडी ना सक की इतना सक के बारे में जी हाँ दोस्तों हम बात कर रहें क्या है और डोच क्या है सब कुछ बताएंगे वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करें तो जी हाँ दोस्तों क्रिश्टल का एबसी या एक मकडी ना सके तो बात करते इसकी कंपनी के बारे में एबसीं की जो कंपनी है क्रिश्टल और इसमें जो कंटेंट है यह ब्रा करना चाहिए तो आपका पास सोयबीन, बैगन, मुंग, फली, पपिता, गुलाब, मीर्च, टमाटर या फिर इसके अलवा जिस फसल पर भी आपको मकडी का अटैक देखने को मिल रहा है तो सभी फसलों में चिड़काव कर सकते हैं वीडियो में बताएगे फसलों में एदि इसका जो डोज है आपको प्रती एकड़ 150-200 लिटर पानी में 150 एमेल चुड़काव करना चाहिए एक ब्राड एक्सप्रेटर मकडी नासक इन सेक्टी साइड है दो सभी प्रकार की मकडी को चाहो लाल, पीली या फिर जितने भी प्रकार की मकडी की प्रजातिया होती है यह सबको कंट्रल कर लेता है इसके साथ आपका क्रास किट नासक मिला का स्प्रेइ ना करे मकडी नासक के लिए इसका जो प्राइज है सो एमेल का प्राइज 890 रुपे के आसपास मिल जाता है थोड़ा सा महेंगा है लेकिन रिजल भी भरपूर मिलता है इसका रिजल लगबग 25 से 30 दिनों तक मिल जाता है जो सभी से लगबग जादा है तो किसान भायो कहने का मतलब यह है मैं एक बार और रिपीट कर रहा हूँ यदि आपकी फसलों में माइट का अटेक देखने के लिए मिल रहा है तो आप एवोमेक्टिंग यानि क्रिस्टल का एवासीन मकडी ना स अटक को स्प्रे कर सकते हैं वीडियो में बताएगे यदि आपको जानकर है अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर करें लाइक जरूर करें और आपको सावधानी क्या है यदि खेत में थोड़ी सी नमी रहती है तो बहुत ही अच्छी बात है और भी अच्छी रिजल्ट मिल अब तक के लिए धन्यवाद जय हिन जय किसान